पाठ चार, कविता का नाम है बनारस, कवि हैं केदारनाथ सिंह जी। तो जैसा कि कवि का जीवन परिचय पढ़ते वक्त हमने Banaras Kavita से संबंधित उसका संक्षिप्त परिचय जान लिया था, जिसके अंतर्गत हमें पता चला कि कवि ने Banaras Kavita के माध्यम से बनारस के प्राकृतिक परिवेश की जानकारी दी है। बनारस का जो सांस्कृतिक माहौल है, परिवेश है, उसका भी वर्णन प्रस्तुत किया है। घाटों की जानकारी दी है। वसंत के आगमन पर बनारस कैसा है वो भी बताया है और साथ ही बनारस ने अपने सांस्कृतिक मूल्यों को किस तरीके से अभी तक बनाया हुआ है, बाकी शहरों की तरह भागदौड़ जैसी ज़िंदगी को अभी तक उसने आधुनिक होने के बावजूद भी अभी तक नहीं अपनाया है और अपने ही चाल पर बनारस आज भी चलता है और इसी वजह से वो अपने प्राकृतिक परिवेश और सांस्कृतिक मूल्यों को आज भी बनाए हुए है। बनारस जिसको वाराणसी और काशी के नाम से भी जाना जाता है, जो कि एक सांस्कृतिक शहर है। जानते हैं इस कविता के विषय में, अर्थ सहित इसकी व्याख्या को समझने का प्रयास करते हैं। कविता का नाम है बनारस। इस शहर में वसंत अचानक आता है और जब आता है तो मैंने देखा है लहर तारा या मडुआडीह की तरफ से उठता है धूल का एक बवंडर और इस महान पुराने शहर की जीभ किरकिराने लगती है। वसंत के आगमन पर किस तरीके का प्राकृतिक परिवेश होता है और देखने को मिलता है वो सभी को पता है कि किस तरीके से हवाएं चलने लगती हैं। पेड़ के सभी पुराने पत्ते जो हैं वो पीले पड़कर गिर जाते हैं और उन पर नई पत्तियां फिर से आने लगती हैं, फूल खिलने लगते हैं, माहौल सुगंधित हो जाता है और इस तरीके से देखने को इतनी सारी चीज़ें प्राकृतिक रूप में मिलती हैं। और प्रकृति के इस सुंदरता की वजह से बनारस में भी वो सौंदर्य देखने को मिलता है और वसंत को महसूस करने को मिलता है। तो बड़े ही सरल भाषा में इस अंश में कवि ने बनारस को वसंत के आगमन पर दर्शाया है। इस शहर में वसंत अचानक से आता है। जब एकदम से हवाओं के और धूल भरे बवंडर देखने को मिलते हैं तब महसूस होता है कि वसंत एकदम से आ चुका है। अचानक से वो पता लगता है, महसूस होता है कि वसंत जो है आ गया है। और जब आता है तो मैंने देखा है कि लहरतारा या मडुआडीह की तरफ से उठता है धूल का एक बवंडर। कवि कहते हैं कि जब शहर में वसंत आ जाता है तो मैंने अक्सर देखा है कि लहरतारा या मडुआडीह की तरफ से एक धूल का बवंडर आता है और इस महान पुराने शहर, महान पुराने शहर यानी बनारस, वाराणसी, काशी, ये एक महान क्योंकि पौराणिक है, सांस्कृतिक है, यहाँ पर घाटों पर किस तरीके से पूजा अर्चना का माहौल होता है जिसे प्रत्येक व्यक्ति जानता है। इसी वजह से ये एक महान शहर माना जाता है और बहुत ही पुराना शहर माना जाता है। तो जब लहरतारा और मडुआडीह से एक धूल का बवंडर उठता हुआ चलता हुआ दिखाई देता है तो इस महान पुराने शहर की जीभ किरकिराने लगती है। ये शहर जो है, इस शहर में धूल ही धूल और हवा ही हवा जब चारों तरफ हो जाती है तो यह महसूस हो जाता है और पता लग जाता है कि वसंत अपने आगमन का संकेत दे रहा है। और इस तरीके से जीभ किरकिराने का अर्थ है कि अपने वसंत के आगमन का जो संकेत मिल जाता है, जब हवाएँ चलती है, धूल उड़ती है, तो ये जीभ किरकिराना में तो एक तरीके से प्रकृति के से जुड़ा ही एक क्रियाकलाप है, जिसकी वजह से ये महसूस हो जाता है कि वसंत जो है वो आ चुका है। हवा चलती है, धूल उड़ती है, तो सभी ने महसूस किया है कि घरों में धूल भर जाती है और मुंह में भी मिट्टी किरकिराने लगती है। तो ये एक उदाहरण है दिया जा रहा है जिससे कि पता लगे कि वसंत का आगमन हो चुका है। लहरतारा और मडुआडीह जो है बनारस शहर के ही कुछ मोहल्लों का नाम है और कवि जो है उनका नाम लेते हुए वसंत के आगमन का संकेत देते हुए बताते हैं। जो है सुगबुगाता है, सुगबुगाना का मतलब होता है जो है सुगबुगाता है। सुगबुगाता का मतलब हुआ कि जैसे कि पेड़ पौधे जो हैं वो अभी तक किस तरीके से पुरानी पत्तियों से लदे हुए थे और धीरे धीरे वो भी सूख कर गिर रही थी, लेकिन जैसे ही वो सूख कर सारी गिर जाती हैं और वसंत का आगमन हो जाता है तो आप देखोगे कि तनों में किस तरीके से कोपल फूटती हैं, तो उसको सुगबुगाना कहा जाता है। जो नहीं है वह फेंकने लगता है पचकियाँ। पचकियाँ मतलब अंकुरण। तो अंकुरित होते हुए आप हर पौधे में, पेड़ों में देखेंगे, छोटे छोटा चाहे आपने कोई बीज बोया हो तो वो अंकुरित होता हुआ दिखाई देगा। जो बहुत बड़े विशाल वृक्ष हैं, पेड़ हैं, जो अपनी पुरानी पत्तियों को गिरा चुके हैं, सूख कर वो पीली पड़कर गिर चुकी हैं, उनमें कोपलें निकलती हुई दिखेंगी। तो जो है वो सुगबुगाता है, यानी जो पहले से था वो सुगबुगा रहा है, यानी जो पेड़ पौधे पहले से ही पनपे हुए हैं लेकिन अपनी पीली पत्तियों को गिरा चुके हैं और उनमें अब कोपलें फूटती हुई दिख रही हैं, इसलिए जो है मतलब जो पहले से था वो सुगबुगा रहा है। और जो नहीं था, यानी जो अभी तक बीज अंकुरित नहीं हुए थे, जो अभी ना उन्होंने पौधों का रूप लिया ना पेड़ का रूप लिया, तो जो बीज बोए गए हैं अभी वो अंकुरित होने लगते हैं, तो जो नहीं है वो फेंकने लगता है पचकियाँ। आदमी दशाश्वमेध पर जाता है और पाता है घाट का आखिरी पत्थर कुछ और मुलायम हो गया है। दशाश्वमेध घाट है बनारस का एक, तो कवि यहाँ पे ये बता रहे हैं कि आदमी जो है वो दशाश्वमेध पर जाता है और पाता है कि घाट का आखिरी पत्थर जो है वो भी कुछ और मुलायम हो गया है। एक तो ये यहाँ पर प्राकृतिक परिवेश की वजह से एक अर्थ दे रहा है और दूसरा इसमें निहित अर्थ ये है कि ऐसे माहौल की वजह से कठोर से कठोर हृदय वाला व्यक्ति भी जो है इस माहौल में, बनारस में आकर जो है उसका हृदय मुलायम हो जाता है। और घाट का जो आखिरी पत्थर है, यानी घाटों के किनारे जो पत्थर पड़े हुए हैं वो पानी के आने जाने की प्रक्रिया से अब वो मुलायम हो गए हैं। और दूसरा अर्थ ये है कि ऐसे वातावरण को बनारस शहर में देखने से प्रत्येक व्यक्ति का मन आनंदित हो जाता है और हृदय जो है वो मुलायम हो जाता है। सीढ़ियों पर बैठे बंदरों की आँखों में एक अजीब सी नमी है और एक अजीब सी चमक से भर उठा है भिखारियों के कटोरों का निचाट खाला, खालीपन। तो यहाँ पर जो अब कवि आगे बता रहे हैं कि प्राकृतिक परिवेश तो ये है ही, साथ ही प्रकृति में और भी क्या बदलाव दिख रहे हैं वसंत आने की वजह से भी और बनारस शहर की जो अपनी एक अस्मिता है उसकी वजह से भी। वो क्या है ये कि घाट पर जो आखिरी पत्थर हैं वो कुछ मुलायम तो होते हुए दिख रहे हैं, यानी प्रत्येक व्यक्ति का हृदय जो है प्रकृति के माहौल में गुम हो रहा है, लेकिन सीढ़ियों पर जो मंदिरों की सीढ़ियों पर बैठे जो बंदर दिख रहे हैं उनकी आँखों में एक अजीब सी नमी है। अजीब सी नमी का मतलब, नमी का अर्थ वैसे कविताओं में अक्सर आँखों में नमी होने से मतलब आँसू होने से जोड़ा जाता है, लेकिन यहाँ पर वो नमी जो है, इस नमी का अर्थ चमक से लिया जाएगा, क्योंकि अब जो सीढ़ियों पर, मंदिर की सीढ़ियों पर बैठे जो बंदर हैं वो भक्तों और श्रद्धालुओं के आने से वो भी जो हैं उनके दिन भी जो है खुशनुमा हो जाते हैं। और बंदरों यानी कि ये दे, ये समझ में आता है कि बनारस शहर जो है वो सिर्फ प्राकृतिक रूप से ही सिर्फ सुगंधित और सजा हुआ नहीं दिख रहा है, बल्कि यहाँ पर जानवरों के लिए भी हमदर्दी है सभी के हृदय में। और इस तरीके से जो मंदिर की सीढ़ियों पर बैठे जो बंदर हैं उनकी आँखों में भी ये सोच कर और ये जानकर उनकी आँखों में भी एक नई चमक सी आ गई है और एक अजीब सी चमक से भर उठा है भिखारियों के कटोरों का निचाट खालीपन भी। और जिस तरीके से वसंत के आगमन पर श्रद्धालुओं श्रद्धालुओं की और भक्तों की भीड़ लग जाती है बनारस शहर में, और उन श्रद्धालुओं और भक्तों के आने से भिखारियों के कटोरों में जो निचाट खालीपन था अब वो भी ख़त्म हो रहा है, उनके कटोरों में भी चमक देखने को मिल रही है। चमक का अर्थ यहाँ पर हुआ कि जब श्रद्धालु आते हैं तो वो अपनी श्रद्धा अनुसार भिखारियों को भीख भी देते हैं और भीख मिलने से उन भिखारियों के जो खाली कटोरे हैं वो भी चमक उठते हैं इस माहौल में, बनारस शहर में वसंत के आगमन पर बदलाव होने से और अपने सांस्कृतिक माहौल में, परिवेश में फिर से डूब जाने से। तो ये बनारस शहर का जो एक परिचय है, एक छोटा परिचय कि किस तरीके से वसंत आने पर बनारस शहर और उसके मोहल्ले जो हैं वो धूल भरी आंधी से भर जाते हैं और उसके बाग बाद जो पेड़ पौधे हैं वसंत के आगमन में उनमें सुगबुगाहट होती है। जो बीज अभी तक पनपे नहीं थे वो अंकुरित हो रहे हैं, पचकियाँ मार रहे हैं, फेंकने लग रहे हैं। दशाश्वमेध घाट पर देखा जा रहा है कि पत्थर जो है मुलायम हो जा रहे हैं, यानी कि बनारस शहर का प्रत्येक बन बनारस शहर का प्रत्येक निवासी जो है उसका हृदय प्राकृतिक परिवेश को देखकर वो और भी मुलायम हो गया है और सीढ़ियों पर जो बैठे बंदर हैं उनकी आँखों में भी चमक देखने को अब मिल रही है कि श्रद्धालुओं और भक्तों की भीड़ से अब उनके भी जो दिन हैं वो बदलने वाले हैं और एक अजीब सी चमक से भर उठा है भिखारियों के कटोरों का निचाट खालीपन भी कि इस तरीके से माहौल परिवेश बदलने से भक्तों और श्रद्धालुओं की भीड़ जमा होने की वजह से अब भिखारियों के कटोरों में भी कुछ भीख दिखने लगेगी और उनके घर में भी वसंत देखने को अब मिलेगा।